Hello friends, welcome back to our channel. दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कैल्शियम और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर मखाने की बर्फ़ी। मखाने और थोड़ी सी चीनी से बनाए हैं सुपर सॉफ्ट सुपर टेस्टी मखाने की बर्फ़ी। सबसे खास बात यह है कि यह बर्फ़ी बिना घी, बिना मावा, बिना चाशनी के तैयार हो जाती है घर की बेसिक रखी हुई चीज़ों से। इसका इस्तेमाल आप व्रत में कर सकते हैं, पूजा के प्रसाद के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, सॉफ्ट और बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही पौष्टिक बनके बर्फ़ी हमारी तैयार होती है। मात्र 10 मिनट में इसको हम तैयार कर लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस आसान सी बर्फ़ी को बनाना।
100 ग्राम के करीब हमें मखाना लेना है। इस मखाने को हमें ड्राई रोस्ट करना है बिना घी डाले हुए। Medium to flame, low flame पर इसको पाँच से छः मिनट हमें भून लेना है। पाँच से छः मिनट में अच्छा रोस्ट हो जाता है। इस तरीके से देखिए कुरकुरा हो गया है। अभी इसको हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद ग्राइंडिंग जार में इसको हमें पीस लेना है। तो इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा डालकर इस ग्राइंडिंग जार में डालकर इसको हम पीस लेंगे। मिक्सी को हम डायरेक्ट पल्सेस में नहीं चलाएंगे, डायरेक्ट भी इसको चलाकर इसका फाइन पाउडर हमें तैयार कर लेना है। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसके पाउडर को तैयार कर लिया है। इस तरीके का पाउडर हमें तैयार करना है, बिल्कुल महीन सा। अभी इसको छानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें कोई भी ग्रैन्यूल्स नहीं है। बहुत फाइन पाउडर तैयार हुआ है। अब इसी मिक्सी के जार में हमें पीसना है काजू। इसमें हमें काजू ऐड करना है। आप अगर काजू नहीं पसंद करते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। एक कप लगभग मैंने काजू पीसा है। काजू को मैंने पल्सेस में चलाया है, नहीं एक साथ चलाने में ऑयल रिलीज़ हो जाता है, इसका पाउडर नहीं बन पाता है। काजू मैंने 75 से 80 ग्राम लिया हुआ है। तो अब ये देखिए दोनों पाउडर मैंने तैयार कर लिया है। मिक्सी के जार में जितनी काजू लगी है सब इसके अंदर हमें डाल लेना है। अभी इसके अंदर हमें डालना है ग्रेटेड कोकोनट। आप चाहें तो मार्केट वाला ग्रेटेड कोकोनट भी डाल सकते हैं या फिर हाथ से घिस के भी डाल सकते हैं, जो गोले आते हैं। मैंने मार्केट वाला ग्रेटेड कोकोनट इसमें ऐड किया हुआ है। वन फोर्थ कप के करीब मैंने कोकोनट डाला हुआ है। अभी मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख दी है, उसमें हम दो कप के करीब फुल फैट मिल्क लेंगे। अगर कच्चा दूध ले रहे हैं तो फुल फैट मिल्क ही लेना है। अगर उबला दूध ले रहे हैं तो उसमें जो मलाई है उसको भी इसमें अंदर डाल देना है। बहुत ही अच्छी बर्फ़ी बन के तैयार होती है मलाई डालने से। तो मलाई वाला दूध मैंने ले लिया है। अभी इसको हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें गर्म करना है।
अभी इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई कप चीनी। चीनी हम कम ही डाल रहे हैं, कम मीठी बना रहे हैं इस बर्फ़ी को। अगर ज़्यादा मीठा आपको पसंद हो तो आधा कप के करीब चीनी आप डाल सकते हैं। जैसा मीठा आपको पसंद हो आप वैसा डालिए। अभी मैंने दरदरी कुटी हुई इलायची इसमें डाली है। इलायची का फ्लेवर बर्फ़ी में बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसको लगातार हमें चलाते रहना है। अब ये देखिए हमारा ये मिल्क का पाउडर खोलने लगा है। मिल्क हमारा अच्छे से खौलने लगा है। जो मैंने पाउडर तैयार किया हुआ है वो इसके अंदर हम डाल देंगे। डालने के बाद इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। फ्लेम को हमें लो कर देना है, नहीं तो नीचे से चिपकने लगेगा। और इस तरीके से हमें इसको मिक्स कर लेना है। बहुत ही आसानी से इसका मिक्सचर तैयार हो जाता है। एक से दो मिनट लगता है पूरा इसको मिक्सचर तैयार होने में। लगातार हमें स्पैचुला को चलाते रहना है, वरना नीचे से लगने लगेगा। साइड को छुड़ाते हुए हमें इसको लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेना है। आप इस तरीके से जैसा मैं मिक्स कर रही हूँ बिल्कुल ऐसा ही आपको मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए तलवे हमारे छोड़ चुके हैं, छूट रहे हैं, मतलब ये बर्फ़ी का डो एकदम रेडी हो चुका है बनने के लिए। अभी और इसको नहीं पकाना है ज़्यादा। गैस फ्लेम को हमें ऑफ़ कर देना है और इस तरीके से लगातार हम चलाते रहेंगे। मखाने की बर्फ़ी फ्रेंड्स खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही पौष्टिक होती है ये। लगातार अगर आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं तो मखाने को अपने डेली रूटीन में ज़रूर शामिल करें। आप इसका चाहे पाउडर बना के ले दूध में या फिर इस तरीके से बर्फ़ी बना के ले सकते हैं। मखाना बहुत ही ज़्यादा हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होता है, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इसमें कैल्शियम और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। तभी हमारा ये डो रेडी हो हो चुका है जमने के लिए। मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी लगा लिया है और सारे डो को इसके ऊपर हम डाल देंगे इस तरीके से। गरम ही गरम हमें डो को डाल लेना है और इसको हम स्पैचुला से फैला देंगे इस तरीके से। जैसा मोटा पतली बर्फ़ी आपको बनानी हो उस तरह से आप इसको इतना पतला फैला लें। तो अभी मैंने स्पैचुला से इसको इस तरीके से फैला लिया है। अभी इसके ऊपर कुछ हम ड्राई फ्रूट्स गार्निश करेंगे। आपको जो ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप इसके ऊपर गार्निश करें। मैं यहाँ पे पिस्ते की कतरन डाल रही हूँ, देखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है पिस्ते की कतरन, तो मैंने इसके ऊपर पिस्ता डाल दिया है।
स्पैचुला से इसको हम सेट कर लेंगे। गरम गरम में ही में हमें सेट करना होता है, तब ड्राई फ्रूट्स अच्छे से बर्फ़ी के ऊपर सेट हो जाते हैं। आप चाहें तो बादाम और काजू भी इसके ऊपर डाल सकते हैं, या जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो वो डाल दीजिए। तो अभी इसको मैंने सेट कर लिया है। अभी इसको हम ठंडा होने देंगे, चाहे तो आप फ्रिज में ठंडा कर लीजिए पाँच मिनट के लिए, या फिर रूम टेम्परेचर पर इसको आधे घंटे ठंडा होने दीजिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसकी बर्फ़ी शेप में हमें काट लेना है। कितनी आसानी से इसकी बर्फ़ी कट रही है आप देख सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट बर्फ़ी हमारी बन के तैयार होती है। इसको मन चाहे शेप में आप काट लीजिए। तो ये देखिए कितनी आसानी से हमारी बर्फ़ी कट के निकल रही है, बिल्कुल भी तले से नहीं चिपक रही है। बहुत आसानी से इसको मैंने निकाल दिया है। ये देखिए बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। काजू से कम नहीं टेस्टी है हमारी ये बर्फ़ी। काजू कतली जैसे सॉफ्ट होती है, बिल्कुल उसी तरीके से मैंने ये सॉफ्ट बर्फ़ी तैयार करी है। आप मात्र 10 मिनट में किसी भी व्रत में, त्यौहार में, पूजा में इस बर्फ़ी को बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाती है। बना के ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। तो इन त्योहारों पर अपने व्रत पे प्रसाद के भोग के लिए आप इस बर्फ़ी को ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी कैसे लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा फ्रेंड्स। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को हमारे लाइक they दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन घंटी को दबा दीजिएगा ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो भी मैं नया अपलोड करूं आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए till then take care, bye bye friends, thanks for watching, happy Janmashtami to all.